जय माँ इंद्राक्षी, जय अम्बे। Shri Indrakshi Dhaam में सभी साधकों का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। विजयदशमी के इस अंक में हम विजयदशमी के बारे में आपको बताने वाले हैं और साथ ही विजयदशमी की आप सभी साधकों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। विजयदशमी क्यों मनाया जाता है? विजयदशमी जो अपने आप में तिथि है वो वास्तव में विजय प्रदान करने वाली तिथि है। ये तिथि ऐसी है, इसमें यदि हम कोई पूजा प्रारंभ करते हैं, कोई पाठ प्रारंभ करते हैं, कोई नवीन कार्य प्रारंभ करते हैं, कोई साधना प्रारंभ करते हैं, तो हमें देवी की अनुकंपा से हमें उसमें विजय की प्राप्ति होती है। विजया और जया नाम की जो भगवती देवी के स्वरूप हैं, उस नामों से भी इस तिथि का नाम विजयदशमी बनता है। और साथ ही चौदह वर्ष का वनवास काटने के उपरांत जो रावण का वध किया गया था वो भी इसी तिथि में किया गया था। भगवान श्री राम ने अपने हाथों से जो रावण का वध किया और विजय की प्राप्ति हुई, उस स्वरूप में भी इस तिथि को विजयादशमी के रूप में लिया जाता है, है ना। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो इस तिथि से जुड़ी हुई हैं, लेकिन साधकों को इस तिथि में विशेष तौर से क्या करना चाहिए, आइए हम आपको बताते हैं। जिनके घर में पशु हैं, पशुशालाएं हैं, तो वहाँ किसान भाई जितने भी हैं वो अपने हिसाब से गोबर के, गोबर का वो बना करके, रावण बना करके उसमें फिर नौरते रखते हैं और बहुत सारे अपने अपने हिसाब से, अपनी अपनी परंपराओं के हिसाब से वो बनाया जाता है। बछड़े बनाए जाते हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं, वो किसान भाई सब करते ही होंगे अपने हिसाब से। अब शहरी लोग क्या करते हैं, कम से कम बहुत सारी चीज़ें हैं जो आज विलुप्त प्राय हो चुकी हैं, तो हमें उन सब बातों का ध्यान रखना है। अपने घर की साफ सफाई, स्वच्छता का ध्यान रखें। और विजयदशमी, जैसे कि आपको मालूम ही है, बारह अक्टूबर की विजयदशमी है, दिन शनिवार है, और विजयदशमी जो है प्रारंभ हो रही है, नौवीं तिथि उसमें लगी हुई है और दिन के ग्यारह के बजे के बाद दशमी तिथि प्रारंभ हो जाती है। संध्या काल में जैसे ही सूर्य अस्त होते हैं, तुरंत ही मेघनाथ, कुंभकर्ण और रावण आदि के पुतले जलाए जाते हैं और आठ नौ दिन पहले जैसे ही नवरात्र प्रारंभ होते हैं वैसे ही रामलीलाएं प्रारंभ हो जाती हैं। वो बचपन की यादें कि रामलीलाओं में जाना, अब तो वैसी ठंड नहीं होती, लेकिन हम अगर देखें तो उस समय हम अपने, अगर आपको अपने समय की बात बताएं या हमारी उम्र के जो लोग इस कार्यक्रम को सुन रहे होंगे, तो उस समय अच्छी खासी ठंड हो जा हो जाया करती थी जब रामलीलाएं चला करती थी। हमें याद है शॉल वगैरह कुछ ना कुछ ओढ़ करके हम लोग जाया करते थे और बहुत रामलीला को भी देखते थे और साथ में मूंगफलियों का खाना और ये सब चीज़ें चला करती थी। अब तो खैर ये सब चीज़ें बहुत ना के बराबर रह गई हैं। लेकिन फिर भी हमें अपने घर में जितना हम अच्छे से कर सकें वो हमें करने का प्रयास करना चाहिए। सुबह उठ कर के आज से अपनी कोई भी दैवीय साधना आप लोग प्रारंभ करें। और जो नए साधक, नए दर्शक हमें सुन रहे हैं, दशहरे के दिन हमें हनुमान जी के किसी न किसी मंत्र की सिद्धि कर लेनी चाहिए। जैसे एक मंत्र हम अक्सर आपको बताते हैं, ऐ हनुमान बारह वर्ष को जवान, हाथ में लड्डू मुख में पान, हाँक मारत आए बाबा हनुमान, मेरी भक्ति गुरु की शक्ति, फुरो मंत्र गोरख वाचा या फुरो मंत्र ईश्वर वाचा। आप इस मंत्र को, बहुत लोगों के पास ये मंत्र नोटेड होगा। या इसी के साथ साथ एक चीज़ और बता दें, किसी मंत्र को, जिस मंत्र को आप जपते हो, जैसे आप कृष्ण जी का कोई मंत्र जपते हैं, आप राम जी का कोई मंत्र जपते हैं, आप राधा जी का कोई मंत्र जपते हैं, आप भगवती का कोई मंत्र जपते हैं, आप श्याम जी का कोई मंत्र जपते हैं, आप विष्णु जी का कोई मंत्र जपते हैं, आप किसी भी मंत्र को जपते हैं, किसी भी स्तोत्र को पढ़ते हैं, किसी भी कवच को पढ़ते हैं, तो आज के दिन उस कवच को आपको पांच बार पढ़ लेना चाहिए, उस स्तोत्र को पांच बार पढ़ लेना चाहिए। जो मंत्र करते हैं उस मंत्र की कम से कम पांच माला करके एक माला का यज्ञ कर देना चाहिए। आपके मंत्र में चैतन्यता आ जाएगी, आपकी भक्ति में रंग आ जाएगा। समझे आप? वैसे तो दशहरे में नाना भांति के मंत्रों की सिद्धि बताई गई है और हर वर्ष हम भी आपको अनेकों मंत्र बताते थे, लेकिन इस वर्ष हम आपको यही राय देंगे कि जिन मंत्रों की आप दैनिक रूप में साधना उपासना करते हैं, उन्हीं मंत्रों को दशहरे की तिथि में आपको विशेष तौर से संध्या के समय, दोपहर के समय या रात्रि के समय आपको उन्हीं मंत्रों को जप करके उन्हीं का यज्ञ कर लेना चाहिए। आपके मंत्र में बहुत पावर आ जाएगी, आपके मंत्र में बहुत विलक्षणता आ जाएगी। और दूसरी बात आपसे और कह दें, इकतीस दिन की एक दैवीय साधना दशहरे से ही हम लोग प्रारंभ करवा रहे हैं इंद्राक्षी धाम की तरफ से। आपसे कुछ भी ना हो तो उस साधना से आप लोग जरूर जुड़िएगा। वो साधना कैसे करनी है, बहुत आसान तरीके से हमने उसको बताया। करीब करीब 25-30 मिनट, आपके 25 एक मिनट उस साधना में ज़रूर लगेंगे। और देखो बेटा, इतना समय अगर हमारा जीवन श्रेष्ठ बनता है, भगवती का सायुज्य प्राप्त होता है, भगवती प्रसन्न होती हैं, संकटों का निवारण होता है, कष्टों का विनाश होता है, तो हमें ऐसी साधनाओं से जरूर जुड़ना चाहिए। तो ये इकतीस दिवसीय साधना बहुत अच्छी साधना है और ये साधना भी आप दशहरे से प्रारंभ कर सकते हैं। इसके बारे में अलग से एक अंक बनाया है कि इकतीस दिवसीय साधना को किस प्रकार से करें, आओ सीखें, समझें, जानें, वो अंक आप हमारा जरूर देख लेना। अब कम टू द पॉइंट पे आते हैं, दशहरे पे आते हैं।
दशहरे के दिन अपने घर में हमें धुनी की व्यवस्था करनी चाहिए, अपने घर में गंगा जल का छींटा देना चाहिए और दशहरे के दिन हमें नीलकंठ पक्षी के दर्शन करने चाहिए। नीलकंठ पक्षी शहरों में तो पक्षी ही गायब से हो गए हैं। जो ग्रामीण आंचल से हैं, हमें याद है, हम जब छोटे थे अपने पिताश्री के साथ सुबह सुबह निकल जाते थे और नीलकंठ पक्षी का दर्शन हो ही जाता था। आप यकीन मानिए, कोई ऐसा दशहरा नहीं गया जिसमें नीलकंठ पक्षी का दर्शन ना हुआ हो। संध्या के समय भी शास्त्रों में लिखा है कि यदि नीलकंठ पक्षी का दर्शन हो जाए संध्या के समय में तो बड़ा शुभ रहता है। तो आप जो भी इस प्रकार से हैं, नीलकंठ पक्षी कैसा होता है सब, अब तो इंटरनेट का ज़माना है, गूगल बाबा है, आप सब कुछ देख सकते हैं कि कैसा होता है नीलकंठ पक्षी। तो नीलकंठ पक्षी का दर्शन दशहरे में करना बहुत ही शुभ माना जाता है, कार्यों की सिद्धि श्रेष्ठता आती है। दूसरी बात, हम दशहरे का पूजन करेंगे। अब जो घर में आपने जयंती बीजी है, जो ज्वारे बूझे हैं, खेतरी बीजी है, उसी खेतरी को निकाल करके कानों के ऊपर भी रखा जाता है। बहनें रखती हैं भाई के कानों के ऊपर, है ना, रखा जाता है, शुभ होता है। उसी खेतरी को अपनी पुस्तकों में रखा जाता है और उन सबसे पहले, कानों पे रखने से पहले, पुस्तकों में रखने से पहले, वही खेतरी चांदी के सिक्के से ऐसे हल्का सा करोगे तो कट जाती है, उसी खेतरी को भगवान श्री राम को अर्पण करो, भगवान श्री राम को अर्पण करो, श्याम को अर्पण करो। अपने दरबार में, देववाड़ी में, जो भी आपने पूजा स्थल में स्वरूप लगाए हुए हैं उन सबको अर्पण करो। देवी माँ को अर्पण करो, जो नवमी का पारण कर रहे हैं भगवती को अर्पण करो, जिन्होंने नवरात्र किए हैं भगवती को अर्पण करो। और जो थोड़े से बच जाएं उसमें से बचा लीजिएगा, अपने बच्चों की पुस्तकों में रखिएगा, है ना। अब इसमें एक बात ध्यान और रखें, आपसे पूजन विधि कुछ नहीं आती तो हम किसी शस्त्र का पूजन करें और शास्त्र का पूजन करें। ब्राह्मण लोग जो करते हैं वो शास्त्र का पूजन करते हैं, सरस्वती का पूजन करते हैं, और क्षत्रिय लोग जो हैं वो शस्त्र का पूजन करते हैं। घर में किसी के कोई शस्त्र है, भाई आपके पास लाइसेंस है, आपके पास कोई कुछ भी कोई शस्त्र है, तो उस पर तिलक लगाएं, मोली बांधें, चावल चढ़ाएं, फूल चढ़ाएं, उसको प्रणाम करें। क्षत्रिय लोग भी अपने हिसाब से सब करते ही करते हैं। आम जिनके घर में कुछ भी नहीं है तो चाहे सब्जी काटने का छोटा सा चाकू हो, उसको आप जो है तिलक लगावें, उस पर फूल चावल छोड़ें और प्रणाम करें, ताकि शस्त्र सदैव आपकी रक्षा करें और शास्त्र सदैव आपको ज्ञान देते रहें। और आज वो समय है, हमें शस्त्र और शास्त्र हमें दोनों को बहुत अच्छे से पूजना होगा। एक महाशक्ति हमें अपने साथ इकट्ठी करनी पड़ेगी। दूसरी बात, भगवती के हाथ में देखें आयुध हैं, शंख हैं, चक्र हैं, गदा हैं, हैं बाण हैं। भगवान श्री राम के हाथ में देखें वाण हैं। कहने का भाव यही है कि शस्त्र हमारे प्रभु भी अपने हाथों में रखते हैं, तो हमें शस्त्रों का पूजन भी करना चाहिए। दुर्गा सप्तशती में अनेकों प्रकार के विधान हैं। दुर्गा सप्तशती की कुछ गुह्य विधियां ऐसी हैं कि जिसमें भगवती के शस्त्रों का पूजन होता है और उसके बाद फिर दुर्गा सप्तशती का पाठ प्रारंभ होता है। अलग अलग बहुत सारी ऐसे ऐसे प्रयोग हैं, क्या बताएं आपको। तो कहने का भाव बेटा, अब जैसे बच्चों की कोई भी पुस्तक है, वो उनको हार्ड लगता है सब्जेक्ट, मिसाल के तौर पर फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, मैथ्स है, तो उनकी उस किताब को भी उस पूजन में रखवा लें और सिंपल तरीके से आप दीप जला लें, बताशे ले लें, अब भगवान को अर्पण करके फूल बतासा खील चढ़ा करके बच्चों को सभी को भगव थोड़ा थोड़ा सा जो आपने ज्वारी बोई है सबको दे दें, सभी भगवान को अर्पण कर दें, जो भी सब रूप हैं, या बच्चों से आप ले करके सबको आप अर्पण कर दें। बच्चों में संस्कार होने चाहिए। उसके बाद सभी को हल्दी का तिलक इस दिन लगाना बड़ा शुभ माना जाता है। हल्दी का तिलक बच्चों को लगाएं, उनकी पुस्तकों पर स्वास्तिक बना सकते हैं। अपनी रसोई में, किचन में आप हल्दी से स्वास्तिक बना करके अन्नपूर्णा मैया का ध्यान करके एक अलग से देसी घी का दीप जलाएं। दशमी की तिथि है, ताकि आपके घर में सदैव भगवती अन्नपूर्णा, विजया, जया आदि देवियों का निवास आपके घर में बना रहे और धन धान्य की रिद्धि सिद्धि वृद्धि आपके घर में सदा के लिए बनी रहे। बच्चों की पुस्तकों पर तिलक आदि करके उसमें थोड़ी सी ज्वारी रख देना। किसी के यहाँ सफ़ेद रंग की ज्वारी निकली हो, जिसे हम जयंती कहते हैं, इन ज्वारियों को तो इसलिए कहता है, बहुत लोग इसमें जौ बोते हैं ना, इसलिए ज्वारी कहा जाता है। किसान खेती करता है इसलिए इसको खेतरी भी कहा जाता है कि भाई वो अंकुरित हो जाते हैं, खेतरी हो गई, खेती हो गई। लेकिन सही मायनों में इसका नाम क्या है? जयंती है। कि साहब जो आपने घर में जयंती आपके निकली है, उसमें अगर वाइट रंग की जयंती निकल जाए तो बहुत ही अच्छा होता। उस वाइट रंग की जयंती को पहले जगदम्बा के चरणों में रख दें, तिलक लगा दें, हल्की सी मोली उस पर रख दें, फूल चढ़ा दें, प्रणाम कर लें और बाद में जब आपका सारा पूजन वगैरह हो जाए तब आप उस जयंती को उठा करके किसी लाल कपड़े में हल्का सा लपेट करके बड़े हिसाब से या किसी लिफाफे में उसको रख करके आप अपने गल्ला, लोकर, तिजोरी कहीं भी उसको रखें। पूजन स्थल में भी किसी लिफाफे के अंदर रख के या पॉलीथीन के अंदर, किसी ऐसी पॉलीथीन आती है बहुत सी जो अंदर बाहर का दिखता है वाइट वाली, उसमें रखकर भी अपने पूजा स्थल में या कहीं भी उसको सुरक्षित स्थान पर रख सकते हैं। बढ़िया तो लाल कपड़े में लपेट करके रखें तो जगदम्बा का उसमें बहुत बड़ा आशीष होता है छिपा हुआ।
और बहुत लोग कहते हैं मेरे घर में सफ़ेद निकले, लेकिन वो नहीं जो आधे सफ़ेद हों आधे हरे हों, नहीं, आधे सफ़ेद हों आधे पीले हों, नहीं, नीचे से ऊपर तक वो बिल्कुल जैसे वाइट पेपर होता है, ऐसा वाइट रंग का, दूध जैसे रंग का वो जयंती होती है, उसको वाइट जयंती कहा जाता है। बड़ी शुभ होती है। और बहनें भाइयों के कान पे जयंती रखती हैं। अब तो वो ज़माने नहीं रहे। हमें याद है कि जब हम छोटे छोटे से थे, बड़े भारी भारी जयंती, बहुत सारी जयंती कानों पे झूलती रहती थी और एक दूसरे को लोग मिलते थे, प्रणाम करते थे, दशहरे का मेला देखने जाते थे, बहुत सारी चीज़ें होती थी। और वास्तव में बाप का जो कांधा होता है ना, वो बड़ा सर्वश्रेष्ठ होता है ना। बाप का प्यार अतुल्य होता है। बाप उस समय देखा नहीं कि बहुत बच्चे अपने पिता जो होते हैं उनके कंधों पर बैठ के रावण को देख रहे होते हैं, रावण जल रहा है, मेघनाथ आदि के पुतले फूके जा रहे हैं, पटाखों की आवाज़ें आ रही हैं, है ना। तो भैया आप तो शहरी लोगों के लिए तो ये सब किताबी सी बातें हो गई, आप मानिए मेरी बात को, ये आपको मानना पड़ेगा, है ना। तो अब अभी भी खैर छोटे स्थानों पर, कस्बों में कहीं कहीं ये सब चीज़ें बहुत अच्छे से हैं, लेकिन वो पुरानी मिठास, वो पुरानी बातें, वो पुराने दिन, वो पुराने तीज त्यौहार, वो पुरानी कल्चर, उस उस, उस हिसाब से सब चीज़ों को मानना, मनाना, समझना अब नहीं है साहब, अब नहीं है साहब, नहीं है साहब, कहने की बात नहीं है। लेकिन बेटा बेटर देन नथिंग, जितना हो सके उतना हम अपने बच्चों के साथ मनाने का, देखने का, करने का हमें प्रयास करना चाहिए। बस ये मैं आपको बताऊंगा। और दशहरा है, दशहरे का संबंध आपकी विजय से है, दशहरे का संबंध बुराइयों के अंत से है, अच्छाइयों के प्रारंभ से है। तो दशहरे में एक काम और करें, आप कर सकें तो अपनी किसी एक बुराई को छोड़ दें, अपनी किसी एक बुराई का वध कर दें, बस आपकी विजय, आपको कोई विजय से पीछे नहीं हटा सकता। कई बार सब में कमी होती है, किसी में झूठ बोलने की आदत होती है, किसी में पर निंदा करने की आदत होती है, किसी में ईर्ष्या करने की आदत होती है, है ना। अब ईर्ष्या से मिलेगा क्या? ऐसी ईर्ष्या से फ़ायदा क्या कि हम किसी को देख करके हर समय ईर्ष्या करते रहें, कुढ़ते रहें। ऐसी ईर्ष्या से क्या फ़ायदा कि तन बदन किसका जलेगा, आप ही का जलेगा ना। तो हम किसी न किसी अपनी बुराई को छोड़ें। कुछ लोग कम सामान तोलते हैं, उसको छोड़ें। कुछ लोग झूठ बहुत बोलते हैं, उसको छोड़ें। तो किसी न किसी बुराई को छोड़ें। गुटखा है, तंबाकू है, टबैको है, ड्रिंक है, किसी न किसी चीज़ को आप छोड़ें ज़रूर, जिनके अंदर ये कुव्यसन व्यसन लगे हुए हैं। फिर माना जाएगा कि आपने आज आज किया है किसी अपनी बुराई का। अब रावण ने जो किया वो किया, वो बात बहुत लंबे समय की हो गई, लेकिन हमारे अंदर जो बुराइयां हैं हम उनका भी तो अंत करें, तभी तो मज़ा आता है ना दशमी तिथि को पूजने का। तो इसलिए बेटे अपने अंदर छिपी किसी न किसी एक बुराई का अंत, वैसे तो इंसान गलतियों का पुतला है, लेकिन किसी न किसी बुराई को जो हमें महसूस होती हो, हम ज़्यादा बोल जाते हैं, हम किसी को डांट देते हैं, हमारी डांट से किसी का हृदय दुखता है, तो किसी न किसी बुराई का अंत करेंगे तब आपको समझ में बहुत अच्छे से आएगा। और बाकी ऐसा घबराने की ज़रूरत नहीं कि मुझसे ऐसा पूजन नहीं हुआ, मुझसे वैसे पूजन नहीं हुआ। बेटे भाव से पूज लो भगवान को, भगवान तो सदैव भाव के संग आपसे प्रसन्न होते हैं, है ना। हाँ, बस ये ध्यान रखना। और बाकी जो इकतीस दिवसीय साधना है, मैं पुनः चलते चलते कहूँगा, आप उस साधना से जुड़ने का प्रयास जरूर करना। आप जुड़िए तो सही, आप क्यों डर रहे हैं कि इकतीस दिन कौन साधना करेगा, आधा घंटा कौन लगाएगा? अरे भैया आप जुड़िए तो सही, आप एक मन को बनाइए तो सही, आपको पता नहीं लगेगा कब इकतीस दिन निकल गए। आपको पता लगा कि नवरात्र आए और कैसे भगवती की कृपा हुई और नौ के नौ दिन कैसे भगवती ने अच्छे से व्यतीत करा दिए। तो समय का नहीं पता लगता बेटे, इसलिए अच्छी बातों से, अच्छी सिद्धियों से, अच्छी रिद्धियों से, अच्छी उससे हमेशा सदैव जुड़ने का प्रयास करते रहना चाहिए। चलिए, आप सबको दशहरे की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपका जीवन श्रेष्ठ हो, उन्नतशाली बने, आप सब वैभवशाली बने, यशवान बने, विद्यावान बने। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय जय अम्बे।
भगवान से जुड़ो और भगवान को से जुड़ने का जरिया आपने बताया, बहुत अच्छा लगा, बहुत धन्यवाद। और सनातन धर्म को जिंदा रखने के लिए आप जो प्रयास कर रहे हैं बहुत सराहनीय है। हम लोग को मौका मिला है, हम लोग भाग्यशाली हैं जो आपके करीब आने का हम लोग को मौका मिला है।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध hasth rekha एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।